नमस्कार सर सर क्या नाम है आपका? संकर निंग्वाल सर कहां से आई हैं आप? जी मध्यपरदेश जिलाधार तेशिल गंधवानी गाउं का नाम मेरा खेड़ी बुजूरग संत्रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा आपने कब ली? 2014 में 28 जनवरी को सर संत्रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा लेने से पहले आप क्या वक्ती साधनाए करते थे? जी संत्रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा लेने से पहले गाहितरी परिवार में जुड़ा था उसके पहले हमारे गाउं में एक भाई ने बोला कि मेरो को सपना है यहाँ पे हनुमान जी निकलेगा बोला तो हम उस हनुमान जी को निकालने के लिए गड़ा कोदा है दस बारा हाथ गड़ा खोद दिया बोनी का सिजन था तो गड़ा कोटे कोटे मेंने खेती बाड़ी मदूरी सब छोड़ दी और गड़ा खोदने में लग गया है उस गड़ा कोटे कोटे मेरे को सब गाहों वाले गाली देने लग गया है बोले मर जाएगा बोले भूका खेती छोड़ दी मदूरी में करता है क्य और वो गड़ा कहोदने से मेरे के खीती में कई नहीं पका है और करजा भी हो गया, उल्टा. उसके बाद में मेरे साले जी ने चीफ दी है मेरे को संतरामपाल जी महराज का ग्यान सुनने के लिए. वो चीफ मेने आठ रोत तक सुनी है. उसके बाद मेरे को ग्यान बहुत अच्छा लगा हम तो गड़ा खोत कोते हैं बगवान डून रहे थे बगवान तो सरेल मिल रहा है तो वो चीप सुनके हमने बोला कि एक बार हमको संत्रामपाल जी महराज के पास ले चलो सतलोग आसरम बरवाला में संत्रामपाल जी महराज से नाम दिक्षा लेने के बाद मेरे को बहुत कुछ लाब हुआ पेला लाब तो मेरी पतने बहुत बिमार रहती थी, पेट में कुछ आतड़ी का सुजन आ जाता था गटान ऐसी कुछ बताई थी, डाक्टरों ने, मैं बहुत सी जगों इलाज कराया, महिने में 10,000 तुम्हें लगाई देता था एसे बहुत से डाक्टरों को दिखा दिया, मैंने गुजराद आस्पताल में, पिपरी आस्पताल में भी ले गया, सबी आस्पतालों में मना कर देतें कि सुदर जाएगा गटान ये, फिर बड़ा आपरेशन भी करवाया मैंने इंदोर में, इसके बाद में भी कोई तकलीद दूर नी हुई, जिस सभी डाक्टरों के पास इलाज करवा करवा के ठक गया था मैं, फिर संतरामपाल जी महराज की सरण में जाने से, नाम दिख्षया लेने बाद में, मात्रा आसिरवात से ही, पान साल पुरानी बीमारी, मेरी पतनी की पेट की जो गटान थी, वो बीमार ठीक हो गए, और आज संतरामपाल जी महराज की बताई भक्ति कर रहे हैं, और वो सोचते हैं, और मेरी एक बच्ची तीन साल की थी, बड़ी वाली बच्ची, उसको टीवी की बीमारी हो गए थी, तो हम बहुत परियसान से थे, उससे भी तीन साल की थी, और वैसे लगा की थक गए, वो बीमारी कतम ने होई, उसके बाद में संतरामपाल जी महराज से नाम दिक्सिया लेने के बाद बीना गोली दवई से वो टीवी की बीमारी बिलकुल कतम हो गए, संतरामपाल जी महराज से नाम दिक्सिया लेने के बेले तो में जो बीमारी में वो हो गया था मेरे खाने के बेला पड़ गए थे तो मेरा करजा भी हो गया था 2.5 लाक रुपया संतरामपाल जी महराज से नाम दिख्षया लेने बाद में मेरा लाब सुरू हो गया है संतरामपाल जी महराज की दया से अच्छे रोटेशन चल रहा है सारी चीजों से सोच तो में सर एक चीज और बताना भूल गया था में एक लाब और संतरामपाल जी महराज से नाम दिख्षया लेने से पहले मेरी माता जी सीडी से गिर गई है तो उनका इलाज के लिए में सब्धूर दोड़ा है डाक्टव के लिए बुडियों आई के लिए इलाज कर वा ताम ज्यादा इलाज मत करा आप ज्यादा दिन नहीं जियेगि मर जाएगी यह तो फिर मैंने सोचा जहां तक जीम है वहां तक शा से वहां तक तो इलाज करवाएंगे तो दाक्टर बोलते कि अरे इंजिक्शन तो निलाएंगे बोले मर जयिए तो हमारे माते पड़ेगा मैंने सोचा कि क्यी तैसे कि दो तो तो भी दो देते हैं दो आइ गोली दे देते हैं इंजिक्शन निलाएंगे लगाते हैं। उसके बाद में संत्रामपाल जी महराध से नाम रिक्सिया दिलाया नेक बाद में मेरी माता जी ठीक हो गई और आद चल फीर रहे हैं, चार साल हो गए, उनको नाम दिलाया का बहुत अच्छी हो गए मेरी माता जी। एक लाब और नाम दिख्षया लेने के बाद में आट रोज बाद मेरा लड़का छोटा वाला मेरे साथ सोता था, मैं सुबेच 6 बज़े फरेश होने गया और वापस आते आते मेरा लड़का विश्तर से गाइब हो गया, विश्तर से गाइब होने के बाद में हम सब दूर में परेसा नहीं कोहीं नहीं तो रहा है। लड़का मिल जाएगा। दोrict नहीं अट form देन शुरीन कि रजय के बाद में सbasak में तुभbelt परनाम काम मिनल। कि बाद में गुरु जी मेरे को मेरा लड़का होना में कई नहीं जानता हूँ इत्ता मैंने बोला और बाहर निकला तुरंत मेरे को मेरा लड़का मिल गया बाहर बेटा वाई मिला मैंने संत्रामपाल जी महराज से नाम लेने बाद में मेरी लड़की की बिमारी ठीक हो गए, मेरी पतनी की बिमारी ठीक हो गए, मेरी माता जिबनी चल रही थी, वो चलने फिरने लग गई है, मेरा बच्चा गुम गया था, वो भी मिल गए है, और सारी चीजों से अभी हम सब सुकसांती में है, पुरा परिवार सर संत्रामपाल जी महाराज से नाम दिख्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे इलाप राप्त हुए तो जो सरदालो आज आपको देख रहा है आप उन्हें क्या संदेश देना चाहेंगे संदेश तो क्या देना चाहता हूँ मैं सबसे परातना करता हूँ कि बहुत से चेनलों पे सक्षन आता है संत्रामपाल जी महराज का पेले तो साधना चेनल पे एकी चेनल पे आता था अभी तो बहुत से चेनलों पे सक्षन आता है और वहां पे पट्टी चलते मूबाइल नम्मर आते हैं उससे फोन लगा के संपर्क करके सब भी आप संत्रामप झाल झाल